chrysanthemum या गुलदावरी बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट होता है शरद ऋतु का और बहुत सारे कलर्स में ये मिलता है। बहुत खूबसूरत और सुंदर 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 से फूल होते हैं और लॉन्ग वैरायटी, ड्वार्फ वैरायटी और शॉर्ट वैरायटी, कई तरीके की वैरायटी में ये मिलता है। बहुत ही अच्छी इस पर ब्लूमिंग होती है, स्पेशली इस पर ब्लूमिंग होती है फ्रेंड दिवाली के टाइम पर। और दिवाली के टाइम पर ये बहुत खूबसूरती आपके गार्डन को प्रदान कर तो इस खूबसूरत फ्लावर की कटिंग लगाने का समय आ गया है फ्रेंड। अगर अभी तक आपने नहीं लगाई है इसकी कटिंग तो आइए आज चलते हैं मेरे साथ इसकी कटिंग लगाते हैं। तो इसके बारे में मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आज आपको दूंगी कि आपको कैसे इसकी कटिंग लगानी है, कैसे आपको इसके सॉइल बनानी है और कटिंग लगाने के बाद आपको क्या-क्या काम इस पर करने हैं ताकि ये आपका प्लांट खूब बुशी हो। देखिए मेरे प्लांट की तरह, और एक ही प्लांट पर आए सौ से भी ज़्यादा फूल। तो बने रहेगा वीडियो में। हेलो फ्रेंड्स, मैं आशा, आपका स्वागत है Asha ki gardening में, मेरी खुशियों की बगिया में। खुशियों की बगिया से फ्रेंड, हाँ, ये chrysanthemum जो होता है बहुत ही अच्छा फ्लावर प्लांट होता है बसंत का। बसंत का यानी कि अक्टूबर नवंबर, जबकि दिवाली का सीज़न होता है, उस टाइम पर हमारे पास सिर्फ मैरीगोल्ड और ये गुलदावरी दो ही फ्लावर प्लांट होते हैं जो कि बहुत खूबसूरती हमारे गार्डन में प्रदान करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, इसकी जब आप सॉइल बनाएंगे तो सबसे पहले 50% आपको गार्डन सॉइल लेनी है और उसमें आपको जो है 30% आपको जो है वर्मी कंपोस्ट और 30% जो है मैं बनाती हूँ किचन वेस्ट। तो किचन वेस्ट की कंपोस्ट जो बनती है वो भी बहुत बढ़िया, बहुत फ़ायदेमंद होती है आपके प्लांट के लिए। तो मैं इसमें डालती हूँ 20% जो है अपनी किचन कंपोस्ट और 10% कोकोपीट। तो इस तरीके से आपको बनानी है इसकी सॉइल, भुरभुरी सॉइल होनी चाहिए इसकी, देखिए आप। और जो भी इसमें मिट्टी या खरपतवार जो भी हो उनको हटा करके आपको बहुत ही बढ़िया देखिए, मतलब बहुत ही हल्की लाइट वेटेड और ड्रेनेज जो है आपको इसकी सॉइल बनानी है और सॉइल को आपको फिल कर देना है इस टाइप से। और जब आप सॉइल को फिल कर देंगे, देखिए मैंने जगह जगह इनकी छोटी छोटी कटिंग्स लगा ली थी, तो इस तरीके से आपको भी इनकी कटिंग लगानी है। ये तो मेरी मैं ग्रो हुई कटिंग आपको दिखा रही हूँ, अभी मैं आपके साथ साझा करूँगी कि किस तरीके से आपको इनकी कटिंग लगानी है। तो इसको तो आप लगा ही लीजिए, इसको तो मैं लगा ही लूँगी क्योंकि ये मैंने ग्रो कर ली थी। और सबसे बड़ी बात है, जब आपको इस तरीके से आपकी कटिंग लग जाती है और ये देखिए आपको क्या करना है, ऊपर की ये टिप्स लेनी है। आपको बहुत लंबी या बहुत मोटी आपको हार्ड कटिंग नहीं चाहिए, आपको टिप वाली कटिंग काटनी है और इजीली मतलब सीजर से, ताकि आपके प्लांट को कोई नुकसान ना पहुंचे। और हमेशा जब मैं आपको बताती हूँ कि आप जब भी कटिंग लगाएं तो उसकी जो है नीचे की लीव्स को आप रिमूव कर दीजिए। इस तरीके से जितनी कम लीव्स होंगी प्लांट कटिंग पर, उतनी जल्दी आपकी कटिंग ग्रो होगी। अगर कटिंग पर लीव्स ज़्यादा होंगी तो कटिंग ग्रो होने के चांसेस बहुत कम हो जाएँगे। तो ध्यान रखें कि कटिंग पर कम से कम लीव्स को रहने दें और बाकी जो है कटिंग लगा दें। तो इस तरीके से देखिए आप एक से डेढ़ इंच की आप कटिंग बना लीजिए और इसको आप लगा लीजिए। जब आप इन, इस कटिंग को लगा लेंगे, आप एक पॉट में चार पांच कटिंग लगा लीजिए, क्योंकि अभी जैसा कि मेरे पास है पॉट की बहुत ज़्यादा कमी है, तो एक पॉट में अगर आप चार पांच कटिंग आप भी लगा लेते हैं तो थोड़े दिन बाद या नेक्स्ट मंथ तक आप अगस्त तक जो है इन कटिंग्स को किसी बड़े प्लांटर में रिपोर्ट कर लीजिए और तब तक थोड़ा बड़ी आपकी कटिंग हो जाएगी। कटिंग को ये देखिए कई सारी वैरायटी मेरे पास इनकी है। कटिंग की पिंचिंग ज़रूर करते रहें फ्रेंड, अगर आप कटिंग की पिंचिंग करते रहेंगे तो इस तरीके से बुशी सा आपका प्लांट हो जाएगा और बुशी सा आपका प्लांट हो जाएगा और उस पर आ जाएंगी ढेरों कलियां एक ही प्लांट पर। अब क्या है फ्रेंड, प्लांट कई बार हमारा प्लांट बुशी तो हो जाता है लेकिन उस पर कलियां नहीं बनती है, उस पर फ्लावर नहीं आते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए, देखिए आप मैंने कितनी पिंचिंग इसके प्लांट की कर ली है और ये मेरा प्लांट देखिए कितना हेल्दी हो गया है, कितना बुशी हो गया है। तो ऐसे ही आप भी करते रहें। अगर आप पिंचिंग नहीं करेंगे तो फिर प्लांट जो है एक या दो स्टैम्प ही निकालेगा और अगर जितनी ज़्यादा आप पिंचिंग करेंगे उतना भरा भरा आपका पॉट रहेगा। तो पिंचिंग ज़रूरी है। तो पिंचिंग करने के बाद कई बार क्या होता है कि हमारा प्लांट खूब हेल्दी होता है लेकिन प्लांट पर कलियां नहीं बनती है। अगर प्लांट पर कलियां नहीं बन रही है तो हमें कौन सी खाद अपने प्लांट पर देनी है जिससे कि हमारे प्लांट पर ढेर सारी कलियां बने और वो सारी की सारी कलियां हमारी जो है फ्लावर में कन्वर्ट हो। तो आइए देखते हैं मैंने कौन सी खाद, कौन सा मैन्योर मैं आप अपने प्लांट को देती हूँ जिससे कि मेरे प्लांट पर ढेरों कलियां बनती है। तो ये देखिए फ्रेंड, ये है एक N K P, D A P और नीम खली का जो है ये मिक्सचर है। नीम खली मैं थोड़ा सा इसलिए भी मिला देती हूँ फ्रेंड कि कई बार क्या होता है प्लांट बड़ा होता है लेकिन कई बार प्लांट पर फंगस का अटैक होने लग जाता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा नीम खली भी मिला देती हूँ जिससे प्लांट पर किसी फंगस का अटैक ना हो। और ये मेरे जो है डीएपी और एनकेपी जो है दोनों के दोनों जो है मेरे प्लांट को ग्रो करने में और प्लांट पर ढेरों कलियां बना करके फूल में कन्वर्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ये खाद आप ज़रूर दें जब आपका प्लांट थोड़ा इतना बड़ा हो जाए। स्टार्टिंग में ना दें, स्टार्टिंग में सिर्फ आप सिंपल सॉइल बनाएं और सॉइल में कुछ ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस टाइम पर जो है आपको प्लांट को सिर्फ ग्रो करना है। आपको अभी प्लांट पर कलियां नहीं चाहिए। जब आपको लगेगा कि मेरा प्लांट बहुत बुशी हो गया है, बहुत हेल्दी सा दिख रहा है, तब आपको प्लांट पर कलियां पाने के लिए या फूल पाने के लिए आपको प्लांट में ये सारी खाद देनी है। और जैसे ही आप ये सारी खाद देंगे तो, तो आपका प्लांट जो है फूलों से भर जाएगा, कलियों से भर जाएगा।
इस तरीके से जैसे कि मेरे प्लांट भरे हुए हैं। आप देखिए ये मेरे जो है ड्वार्फ वैरायटी का वाइट कलर का गुलदावरी है और देखिए आप सारे प्लांटर देखिए किस तरीके से भरे हुए हैं फूलों से। तो बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड, होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा और आपको अच्छे लगे होंगे मेरे टिप्स। तो जल्दी से लगा लीजिए अपने गुलदावरी की कटिंग। अगर आपके पास नहीं है तो आप कहीं से लेकर के आ सकते हैं, बट ये एक राइट टाइम है गुलदावरी की कटिंग लगाने का और जल्दी से लगा लीजिए और पाएँ अपने गार्डन में जो है अक्टूबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ढेरों फ्लावरिंग गुलदावरी की। तो मिलते रहेंगे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो करते रहें गार्डनिंग और हैप्पी गार्डनिंग।